हलो फ्रेंड्स तो आज जिस मूवी के बारे में हम चानेंगी उसका नाम Along With The God The Two Worlds है इस मूवी में हमें ये दिखाया जाता है कि कैसे एक आदमे मरने के बाद अपना पुनर जिवन पाने के लिए उसी के अच्छे कर्म उसकी मदद करते हैं तो और देड़ना करते हैं आज की काहानी मूवी के स्टार्टिंग में हमें एक आदमी को दिखाया जाता है जिसका नाम किम था वहाँ एक फायर फाइटर होता है एक दिन एक बिल्डिंग में आग लगने की कारण कि में एक बच्ची को बच्चाने के लिए उस बिल्डिंग के विंडो से बच्ची को लेकर कूद पड़ता है और एक रस्टी से लटका होता है कुछ लोग उसे बच्चानी के बहुरत कोशिश करते हैं लेकिन उससे पहले ही उस रसी में आग लग जाती है जिस्ते रसी तूट जाती है और वहां नीचे गिर जाता है उसके साथ जो बच्चा था वहां अभे भी जिन्दा होता है और वहाँ बच्चा अपनी माता पिता के पास दोड़ कर चला चाता है किम भी उस बच्चे के पास चाता है और उसका नाम पूछता है लेकिन वहाँ बच्चा या फिर उसके फैमिली किम के सवालों का कोई भी उतर नहीं देते हैं मानो जैसे कि वह एद्रिश्व हो गया हो कि तभी पीछे से कोई किम कहकर पुकारता है फिर किम पीछे मुर कर देखता है और वहाँ उसे ली और हैवन देखते हैं जो किम के तरफ देखकर स्माइल कर रहे थे कि तभी उसकी नजर उसी की बॉड़ी के उपर परती है जो किम मर चुका था और उसकी साकर्मी उसके बॉड़ी के सामने रो रहे थे वास्ताव में वहाँ किम की आत्मा है तब ली किम को बोलती है कि वहाँ एक पैरागॉन है और पेरगॉन बहुत ही महान व्यक्ति होते हैं इसलिए वे किम को आफ्टर लाइफ में लेकर जाना चाते थे अब यहाँ किम आफ्टर लाइफ में यानि के परलोक में नहीं जाना चाता क्योंकि वह अपनी बेजुबान मा को लेकर बहुती जादा चिंतित होता है लेकिन फिर भी वह पोर्टल में फर्स जाता है उसके बाद ली और हैवन किम को आफ्टर लाइफ में लेकर चले जाते हैं यहाँ किम उन दोनों की कैप्टन गैंग रिम से मिलता है आफ्टर लाइफ में बहुत सारे लोग थे लेकिन किम पैरागॉन होने की कारण आफ्टर लाइफ में सबसे पहले उसे जाने के अनुमती दी गई थी ली किम से बोलती है कि किम तुम एक पैरागॉन हो इसलिए 49 डेस में तुम्हारा पुनरजिनम होनी का चांस बहुत ज्यादा है जैसे ही किम आफ्टर लाइफ के अंदर आता है वहाँ का द्रिश देखने पर उसे नर्ग के जैसा लगता है ये फर्स ट्रायल होता है जिसका नाम हेल आफ मर्डर था रिंग बोलता है कि एक पैरागॉन होनी के बावजूद भी मर्डर हेल में तब किम बोलता है कि उसने कभी पे किसी का मर्डर नहीं किया तबरिम बोलता है कि अगर किसी की मित्यू तुम्हारे वज़े से हो तो उसके लिए भी तुम्हारी गल्ती मानी जाएगी ली के पास एक special power होती है जिससे वह देख सकती है कि एक इनसान अपने पूरी लाइफ में कौन कौन से पाफ किये हैं और वह देखती है कि किम की वज़े से उसके कली की मौत हुई थी उसके बाद तीनों गार्डियन्स किम को गौर्ड ओफ मर्डर के पास लेकर जाते हैं जहां हम देखते हैं कि बहुत सारी इंसानों को जलती हुए आग में छोर दिया गया है क्योंकि उन्होंने किसी ना किसी की हत्या की होती है Hell of Murder में किम को हत्यारा माना जाता है क्योंकि समय रहते उसने अपनी कलिक को नहीं बचाया था और उसे 5 सालों के लिए आग में जलने की पनिश्मिन्ट दी जाती है हलाकि गैंग रिम कर्मा के मिरर में दिखाते है कि किम ने उस कलिक के बदले 8 इंसानों की जान बचाई है एक्चुली किम अपने कलिक को भी बचाने के लिए गया था लेकिन वह पत्तर से दबा हुआ था जिसके कारण वह उसे नहीं बचा सका कैप्टन गैंग रिम बोलते हैं कि किम ने अपने परिचित कलिक को छोड़ कर अन्य आठ लोगों की जान बचाई तो क्या इसलिए उसे पनिश्मेंट मिलनी चाहिए ये सुनकर गॉड ओफ मर्डर किम को निडोश खोशित कर देते हैं इसके बाद रिम ली और हेव उन किम को सेकेंड ट्रायल हैल ओफ इंडोलेंस लेकर जाने के लिए रवाना होते हैं तब किम बोलता है कि आप लोग मेरी इतनी मदद क्यों कर रहे हैं तब ली कहती है कि सौ साल पहले किम यमोरा ने हमसे प्रॉमिस किया था कि अगर हम 49 पेरागॉन सोल को पुनर जनम दिला सके तो फिर हमें भी पुनर जनम मिलेगा लेकिन 49 देज के अंदर उन 7 ट्रायल्स को पास करना होगा और तुम 48 पेरागॉन सोल हो हलाकि किम अर्ट पे वापस नहीं जाना चाहता था लेकिन ली और बाकी एंजल्स कहते हैं कि तुम ये डिसाइड नहीं कर सकते ये किंग यमोरा डिसाइड करेंगे अब किम ये बात सुनकर परिशान हो जाता है और नदी के तरफ देखने लगता है कि तभी उसके उपर कई सारी मचलिया हमला करती हैं और एंजल्स उसे इन मचलियों से बचाते हैं और कहते हैं कि कभी अपने आसपास के चीजों को ध्यान से मत देखना नहीं तो तुम्हें मुश्किलों का सामना करना परेगा उसके बाद वे सभी hell of indolence में पहुँच जाते हैं वहां goddess of indolence किम से पूछती है कि क्या उसने अपने लाइफ को ठीक से बिताया है तब कर्मा मिरर में दिखाया जाता है कि किम एक बहुत अच्छी लाइफ लीड करता है किम ने लोगों को बचाया है यहां तक ही पशूओ की भी मदद की हैं यह देख goddess प्रशन हो जाती है लेकिन किम बोलता है कि यह सब उसने पैसो के लिए किया है यह सुनकर goddess नराज हो जाती है क्योंकि उसने यह सब काम पैसो के लिए किये हैं इसलिए goddess किम को hell of indolence में भीजने का आदेश देती है hell of indolence वह जगा है जहां इनसानों को ठीक रहने के लिए पूरी जिन्दगी दोरना पड़ेगा नहीं तो भयानक मचली आओ उनकी मांस नोच नोच कर खाएंगी कि तब ही रीम और हेवन इस प्लाटफॉम को पकर लेते हैं बोलते हैं कि किम पैसों के लिए इस लिए काम करता था क्यूंकि उसकी मां की तबियर ठीक नहीं रहती थी और अपने भाई को लौ स्कूल में पढ़ाने के लिए किम दिन रात परिश्रम करता गया वह यह सब सिर्फ और सिर्फ अपने मां और भाई के लिए करता है ये सब देख गॉर्डिस उसे नेक्स ट्रायल में जाने की अनुमती दे देती है उसके बाद भी नेक्स ट्रायल के लिए निकल परते हैं जो की हेल आप डिसीट था यहाँ उन लोगों को सजा दी जाती है जिन्होंने दूसरों के साथ धूखा किया है सभी ब्लेड फॉरेस्ट से गुजरते हैं ब्लेड फॉरेस्ट वहाँ जगा है जहां के पेर पौधी ब्लेड से बने होते हैं हेवन किम को बोलता है कि तुम खुद को पनिश्मिन्ट क्यों दिलाना चाते हो तुम्हारा पुनरजनम होना तै है क्योंकि तुम एक पैरागॉन हो पुनरजनम से पहले तुम अपने फैमिली के किसी भी एक मेंबर के सपने में जा सकते हो ये सुनकर किम चुप चाब बोट में बैठ जाता है क्योंकि वहाँ अपनी मा के सपने में जाने के लिए उत्सुक था रास्ते में कुछ creatures उन पर हमला करते हैं और angels डट कर उनका सामना करते हैं और पहार तोर कर उन से पीछा चुडाते हैं हैवन बोलते हैं कि किम के किसी family member की मित्ति हुई है और उसकी आत्मा प्रित्वी में ही भटक रही है जिसके वज़े से किम के साथ ये सब हो रहा है इसलिए वे किम के आख बान देते हैं जिससे किम के उपर कोई हमला नहीं होगा कैप्टन रिम इन्वेस्टिगेशन करने के लिए प्रित्वी में जाते हैं और किम के आफिस में आखे बंद करके किम के मौत के बाद जो भी हुआ है वो सब देखते हैं फिर रिम किम के घर जाते हैं और देखते हैं कि उसकी मा किम की मौत से बहुत ज़ादा तूट चुकी है और कैप्टेन रिम को अवास होता है कि किम के भाई की देथ हो चुकी है और उसी की आत्मा पृत्वे में भटक रही है और रिम उस सूल का पीछा करना शुरू करते हैं ताकि वहाँ उसकी बॉड़ी को ढून सके लेकिन रिम इस बॉड़ी को ढून नहीं पाता उस दोरान एक बुड़ा आदमी कैप्टेन रिम को देखता है और बोलता है कि मेरे मरनी का समय नस्दीख आ गया है ये बात सुनके उसका ग्रैंटसन बोलता है कि ये सब बते मत कीजिए दूसरी तरफ किम अपने आखों से पठी हटा कर ली को कुछ बोलना चाता था कि तभी ब्लेड फॉरेस्ट के बहुत सारे क्रियेचर्स फिर से उन पर हमला करने के लिए आ जाते हैं कि तभी वहाँ बहुत बड़े बड़े दो दानाव आते हैं एक्चुली आफ्टर लाइफ के किंग यमुरा स्वैम वहाँ आते हैं और ली को बोलते हैं कि अपने कैप्टन रिम से बोल देना जल्द जल्द उस आत्मा को खतम करें नहीं तो किंग यमुरा स्वैम प्रित्मे में जाएगा इसके बाद किंग को हैल आफ डिसीट में लेकर जाते हैं और किंग के कली के मित्यों के बाद उसके बेटी को लेटर लिखने की बाद को उठाया जाता है और साथ ही उस लर्की से उसके पिता की मित्यों की बाद ना बताने की बाद भी उठाया जाती है किम उस लड़की को ऐसी जूटी लेटर्स एक या दो बार नहीं लिखता बलकि 98 टाइम्स लिखता है और ये बात जब उस लड़की को पता चलता है उसके पिता कुछ मित्यों हो चुकी है पहले तो उसको बहुत जब बुरा लगता है और फिर किम अपनी मा को भी उसकी शादी हो चुकी है और उसका एक बेटा है जूटी लेटर लिखता है वास्तव में ऐसा कुछ भी नहीं होता क्योंकि किम ने 15 साल पहले घर छोड़ दिया था जब उसे जोट बोलने की वज़ा पूची जाती है तो किम कुछ भी नहीं बोलता फिर एक प्रेयर की ब्रांचेज किम को पकर लेती है और उसके टंग काटने की कोशिश करती है कि तभी ली बोलती है कि किम के कली की बेटी बहुत ज़दा छोटी थी जिसे देख किम को उस लरकी पे दया आ गई हलाकि जब वहाँ लड़की पड़ी हुई तब वहाँ अपने स्टडिस कम्प्लीट कर चुकी थी और उसे अपने पिता के मित्यू की बारे में पता चल जाता है पिर किम ये भी बोलता है कि उसकी माँ बहुत जादा बिमार थी जिसके वज़र से किम ने अपने माँ को जूटी लेटर्स लिखी जब किम की माँ को लेटर्स परकर पता चलता है कि किम की शादी हो गई है और उसका एक बेटा भी है कि उनकी रेकवरी बहुत ज़्यादा जल्दी होती है जिसे पता चलता है कि किम ने अपने लिए कोई भी जूट नहीं बोला उसने दूसरों को खुश करने के लिए जूट जिसे ये साबित हो जाता है कि Kim एक मासूम है कि मने थर्ड ट्राइल भी पास कर लिया था इसके बाद वह ट्राइल फोर के तरफ जाता है दूसरे तरफ हमें दिखाया झाता है कि कैपटन डुम किम के भाई सूहंग के आर्मी बेस में आते हैं और देखते हैं कि डंग यंग नामक एक आर्मी अपनी सीनियर को बोलता है कि वह सो नहीं पाड़ा है उसे ऐसा अभास हो रहा है माना जैसे उसे कोई देख रहा हो ये सुनकर रिंग को कुछ संदियर होता है उसके बाद कैप्टन रिंग अपना भेस बदल कर सीनियर और डंग यंग से पूछताच करने के लिए आते हैं लेकिन उसे कुछ भी पता नहीं चलता उसे सिर्फ ये पता चलता है कि मित्यू वाले दिन उसे गार्ड की ड्यूटी मिली थी उसके बाद कैप्टन रिंग सूहं के मित्यू वाले दिन को देखना शिरू करते हैं सूहं का साथी डन्यान बहुती ज़्यदा नर्वस टैट के लर्का था सूहं डन्यान को हिम्मत देता है और उसे हग करता है और बोलता है कि अपने राइफल को ठीक करो डन्यान जब अपने राइफल को ठीक करता है तब गलते से गोली चल जाती है और सूहं को लग जाती है तब सूहं उसे कहता है कि पार्क को बुलाओ और बाकि किसी से भी कुछ मत कहना उसके बाद जब पार्क आता है और सुहंग को उस हालत में देखकर बहुत जदक घवरा जाता है और लोने लगता है उसके बाद वा यांडंग को सब कुछ साफ करने के लिए कहता है इसके बाद कैप्टन डिम देखते हैं कि इन सब के बीच वे सुहंग के हाथ को नोटिस ही नहीं करते अभी भी वह जिन्दा था कैप्टन डिम ये सब देखकर अपनी पिछली जनम की एक जलक देखते हैं जहां वह भी एक योधा थे और बहुत से मृत शरीर की बीच में वह भी थे पार्क और यंडंग बिना जाने ही कि सुहंग अभी भी जिन्दा है उसे मित्टी में ही दफना देते हैं और सुहंग की मा को बताया जाता है कि वह भाग गया है ये सुन उसकी मा रोनी लगती है ये देख कैप्टन ड्रिम फिर से अपने अतीत की एक जलक देखते हैं उसके बाद कैप्टन ड्रिम सुहं के बॉड़ी को जहां दफनाया गया था वो ढूनने जाते हैं दुसरी तरफ हमें ली और हैवन को दिखाया जाता है जो किम को ली को नेक्स ट्रॉयल की तरफ जाते हैं और दोनों तरफ बर्फ की बहार होती है और पहार तूटना शुरू हो जाती है किम को समझ में नहीं आ रहा था कि उसके साथ ऐसा क्यों हो रहा है क्योंकि उसे लगता है कि उसकी मा और भाई प्रित्वी में सही सलामत है फिर ली और हेवन किम को लेकर एक केबल कार में बैट कर हैल आफ इंजिस्टिस के तरफ चले जाते हैं यहां उन लोगों को सजा मिलती है जिन्होंने क्राइम करनी की बाद प्रित्वी में सजान नहीं कारती उन्हें यहां बर्फ में जमा कर पनिश्मिन्ट दिया जाता है यह दोनों ट्रायल ही किम के उपर लागू नहीं होते क्योंकि किम ने किसी के साथ भी अन्याई या फिर किसी को भी धोका नहीं दिया था इसलिए किम असानी से ही ट्रायल 4 और 5 पास कर जाता है रास्ते में जाते वक्त किम बोलता है कि एक पर उसका भाई केबल कार में बैटना चाहता था लेकिन किम ने उसे केबल कार में बैटने नहीं दिया और ऐसे ही बातों ही बातों में हैवन बोलता है कि किम के भाय किन मित्ती हो गई है और उसकी आत्मा पृत्वी में ही भटक रही है हो सकता है कि उसके आत्मा को पृत्वी में ही खतम कर दिया जाए और वो कभी भी आफ्टर लाइफ में ना आ सके ये सुनकर किम आस्चारी चकित हो जाता है कि तभी केबल तूट जाती है और ली और हैवन गिरने ही वाला होता है कि तभी कीम फायर फाइटर जैसे उन्हें बचाने की कोशिश करता है क्योंकि वह जल्द से जल्द अपनी मा के सपने में जाना चाहता था क्योंकि वहाँ पृत्वी में उसकी माँ अकेली है दूसरी दरफ कैप्टेन रिम सुहं की लास को मिट्टी से निकालने की कुशिश करते हैं कि तब ही वहाँ हैवन आ जाता है और बोलता है कि आप सुहं की आत्मा को खतम क्यों नहीं कर देते हैं चब कैप्टेन रिम कहते हैं कि सूहं की मा को कभी भी उसके बारे में पता नहीं चल पाएगा इसलिए वह सूहं की बोड़ी को उसके मा के पास पहुचाना चाता है लेकिन हेवन रिम से लड़ने लगता है दूसरी तरफ यन डंग बहुत घबराया हुआ है इसलिए पार्क उ पीछा करता है उस रात को वहां बार में दारू पीकर डांस कर रहा था वहां सूहं की आत्मा उसे मारना चाहती थी लेकिन कैप्टेन रिम को देखकर वहां फिर से भाग जाता है कैप्टेन रिम उस आत्मा का पीछा करता है और उसे पकड़ लेता है और उसे बोलता है कि अ सा भाई जिसने 15 साल पहले ही घर चोड़ दिया था और फिर कभी भी लौट कर नहीं आया कैप्टन उसे बोलता है कि मैं तुम्हारी पीरा को समझ रहा हूँ तब सुहंग बोलता है कि तुम मेरे दर्थ को नहीं समझ सकते हो उन लोगों ने मुझे जीते जी मित्ति में दफना दिया और उस रात मुझे मित्ति तक बहुत ज़्यादा कश्ट हुआ ये सब सुनकर कैप्टन उर्म को अपने अतीत की जलक देखती है जिससे वह कमजोर पर जाता है और सुहंग अपने सकती का प्रयोग करके वहां से भाग जाता है और हम यन डंग को देखते हैं जो सुहं के मा के पास जाता है और उसे एक मैप देता है जिसमें सुहं के बोड़ी जहां दफनाई गई है उसका पता है उसके बाद कैप्टन उर्म आफटर लाइफ में जाकर बोलते है कि किंग 15 सालों में एक बार भी अपनी घर नहीं गया तब हैवन बोलते है कि आप सुहं के आत् फाइलन्स में लेकर जाते हैं वहाँ एक बड़े इसे होल में किंग को जाता है जहां बहुत सारे पत्थर हवा में ही उड रहे थे दूसरी तरफ यंडंग सुहं को मारने के लिए बहुत ज़दा गिल्टी फिल करता है और सुसाइट करने की कोसिस करता है तब सुहं को बहुत से परिशानियों का सामना करना पड़ता है और वहाँ बहुत सारे पत्थरों के बीच में गिरना शुरू हो जाता है लेकिन एंजल्स उसे बचाने के पूरी कोशिश करते हैं दूसरी तरफ हम किंग को ट्रायल 6 यानि की हेलो फाइलन्स में देखते हैं जहां कर्म मा को भी मारने की कोशिश की थी किम से जब ये पूछा जाता है कि उसने ऐसा क्यों किया तब किम चुप रहता है इसलिए उसे हेलो फाइलन्स में पनिश्मेंट देने का आदेश दिया जाता है जिसमें उसे लंबी समय के लिए एक पिट में उठते हुए पत्थरों के पनिश्मेंट तीनों एंजल गार्डियन्स को मिलेगा अर्था तभी कभी भी पुनरजनम नहीं ले सकते इसके बाद किम को नेक्स ट्रायल यानि की स्ट्रायल सेवन में जानी की एनुमती मिल जाती है अब सीन सिफ्ट होता है और हम सुहंग को देखते हैं जो कैप्टन रि लेती है और ये सब किम से पूछती है कि तुमने क्या सच में अपनी मा को माने की कोशिश की थी तब वहाँ बोलता है कि सिर्फ मा को ही नहीं अपने भाई और यहां तक कि दोनों को मानने के बाद खुद भी मर जाना चाता था क्योंकि उसकी मा और भाई की तबियत बहुत खराब थी और वहां सिचुएशन को हैंडल नहीं कर पा रहा था तब किम बहुत ज़दा छोटा था उसके पास जिंदा रहने के लिए कोई भी आशा नहीं थी ली को समझ में आ जाता है कि इसी वज़े से किम उस दिन अपने घर से भाग गया था और किम अब अपने लास्ट आता है इसलिए वह वहां पे टॉर्नेडो क्रियेट करता है जिसके वज़े से आफ्टर लाइफ में किम को बहुत से परशानियों का सामना करना परता है और वहां भी तुफान आ जाता है और किम रेत के अंदर धसता जाता है जिसको ली बचानी के पूरी कोशिश करती है औ और बहुत जादा चुलाती है और उसकी आवाज सुहां भी सुन पाता है और कैप्टन रिम उसे बोलता है कि देखो तुम्हारे वज़े से तुम्हारे भाई को कितने मुसीबतों का सामना करना पर रहा है और उसे पकर लेता है और तब किम भी उस डेजर्ट से ट्रायल किम को पनिश्मिंट देने का आदेश सुनाते हैं क्योंकि उसने अपनी मा को मानी की कोशिश की थी इस प्रित्वे में इससे बड़ा पाप और कुछ भी नहीं है ली बोलती है कि उस रात के बाद से किम ने कभी भी रेस्ट नहीं लिया उसने दिन रात एक करके महनत किया है सिर्फ और सिर्फ अपने मा और भाई के लिए और यहां कोई विक्टिम भी नहीं है क्योंकि उसकी मा को होश नहीं था वो सोई हुई थी उसकी बात करमा के मिरर में दिखाया जाता है कि उस रात जब किम अपनी मा को माने की कोशिश करता है तब उसकी मा जगी होती है किम य क Hugh Network को दोशी मानता है और उसे नर्क में भीजने के विंति करता है किम को जब नर्क में भीजने की आदे ही सुनाई चाती है तब ये सल बात Captain dream और सुhtete सुनते हैं तब कैप्टन रिम्स सुहंग को उसकी मा के स्वपने में भीजते हैं जहाँ सुहंग अपनी मा से बोलता है कि जब वह बिमार थी तब किम उसे और सुहंग को माने की कोशिश करता है और इसका गिल्ट उसे अंदर ही अंदर तकलीफ देता है जिससे वह घर छोड़ कर चला जाता है तब उसकी मा बोलती है कि वह अपने बच्चों से बहुत ज़्यार करती है और वह इन सब के लिए नाराज नहीं है असल में वही एक अच्छी मा नहीं बन पाई इसलिए उनकी बच्चों को एतनी ज़्यादा मुस्विवतों का सामना करना पर रहा है ये सब किम करमा के मिरर में देखता है और बहुत ज़्यादा रोता है तब किंग यमूरा बताते हैं कि जैसा कि किम की मा ने उसे माफ कर दिया है इसलिए उसने ये ट्राइल भी पास कर लिया है और वहाँ अब पुनरजनम पाने के लिए ली को बाई बोलकर चला जाता है इसके बा हनी यही पर इंड हो जाती है थैंक्स पर वाचिंग